Hello my dear students, welcome करता हूँ मैं Bharat Panchal your chemistry Guruji again आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम लोग डायमंड क्वेश्चंस करने वाले हैं of the chapter haloalkanes and haloarenes, है ना। इस वीडियो में हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट NCERT क्वेश्चन करेंगे और कोशिश यही की जाएगी कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इसके इंपॉर्टेंट NCERT क्वेश्चन है वो हम कवर कर लें, सो that कि जितने भी कंसेप्ट बनते हैं, nomenclature, nucleophilic substitution, less reactivity या कुछ केमिकल रिएक्शन है, मार्कोनिकोव, एंटी मार्कोनिकोव रूल है, सारे क्वेश्चन इसमें हो जाएंगे। एक दो क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा और एक्सपेक्ट करूंगा आप उसका आंसर कमेंट सेक्शन में कर दोगे। इससे पहले मैंने इस लेक्चर का 30 minutes revision video, one short, short notes, previous year question, MCQ, NCERT का NICHOD प्रोवाइड कर रखा है। सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आप में से जो बच्चा टेलीग्राम पर है टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकता है, सो that कि आपको इस लेक्चर के नोट्स मिल जाएँ। इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो और जो बच्चे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पर नहीं है व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको क्लास का लिंक और नोट्स का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, write the structure of following compound two chloro three methyl pentane. अगर कभी भी आपको नाम दे रखा है और नाम से अगर आपको कभी भी स्ट्रक्चर करना है तो बैक साइड से चलते हो। सबसे पहली बात है पेंटेन। पेंटेन का मतलब होता है 5 कार्बन, ठीक है। उसके बाद 2 पे क्लोरो, 2 पे सेकंड पोजीशन पे सीएल लगाओगे और 3 पे मिथाइल, यानी कि इधर आप लोग क्या लगा दोगे, कार्बन। और उसके बाद बॉन्ड पूरे करने हैं। शॉर्टकट आपको पता ही होगा, चीकू नहीं उसका हब्बी। कार्बन हमेशा 4 बॉन्ड बनाता है, नाइट्रोजन 3 बॉन्ड बनाता है, ऑक्सीजन 2 बॉन्ड बनाता है, हाइड्रोजन 1 बॉन्ड बनाता है। इसके बाद आ जाओ 1 क्लोरो 4 इथाइल साइक्लोहेक्सेन। तो सबसे पहले चलो साइक्लोहेक्सेन यानी कि साइक्लिक स्ट्रक्चर है, है ना। अब 1 पे क्लोरो है यानी फर्स्ट पोजीशन पे सी एल लगाओ, 4 पे इथाइल है यानी कि इधर आप सी टू एच फाइव लगा दोगे। उसके बाद चलो 4 tertiary butyl 3 iodo heptane. Heptane का मतलब कितने कार्बन होते हैं, 7, 1 2 3 4 5 6 7, आई होप ये 7 ही है, है ना। उसके बाद क्या है, 3 पे आइडो है, ये थर्ड पोजीशन है, इधर आइडो लगा दो। 4 पे टर्सरी ब्यूटाइल है। देखिए टर्सरी ब्यूटाइल सेकेंडरी ब्यूटाइल से आप लोग क्या समझते हो, ब्यूटाइल का मतलब 4 कार्बन है और वो आपने इस तरह से लगाने हैं कि वो 3 तरफ से कार्बन से घिर जाए। जैसे कि ये फोर्थ पोजीशन है, यहाँ पर कार्बन लगाओगे टोटल 4 कार्बन होंगे और उसको 3 तरफ से घेर लेना है, ये है। बाकी बॉन्ड पूरे कर लोगे, इधर लग जाएगा सी एच थ्री, इधर लग जाएगा सी एच थ्री, इधर सी एच थ्री, इस तरह से इधर सी एच थ्री, इधर सी एच टू, इधर सी एच, इधर C H, C H two, C H two, C H three, इस तरह से लग जाएगा। इसके बाद है 1 4 di bromo but two ene. But का मतलब कितने कार्बन होते हैं, चतुर, 1 2 3 और ये 4। और 1 पे बी आर है, 1 पे बी आर लगा दोगे, 4 पे बी आर है, 4 पे बी आर लगा दोगे, और ब्यूट टू इन है तो यहाँ पर कौन सा बॉन्ड लगा दोगे, double. 1 bromo 4 secondary butyl methyl benzene. तो मैंने बोला है कि कभी भी अगर नाम से स्ट्रक्चर करते तो लास्ट से करते। तो सबसे पहली बात है बेंजीन, तो ये हमारे पास बेंजीन हो जाएगा, ठीक है। 1 पे ब्रोमो यानी फर्स्ट पोजीशन पे आप लोग बी आर लगाओगे, 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल, फोर्थ पोजीशन पे सेकेंडरी ब्यूटाइल, ब्यूटाइल मतलब 4 कार्बन, और उनको इस तरह से लगाना है कि वो दो तरफ से कार्बन से घिर जाए। तो 1 2 3 और ये 4। अब देखो 4 ही कार्बन है और ये दो तरफ से कार्बन से घिर गया है। और 2 पे मिथाइल है, 2 पे मिथाइल यानी कि इधर एक कार्बन लगाओगे। प्लीज़ बेटा बॉन्ड पूरे कर देना, इस पे भी एच थ्री लग जाएगा, एच, एच टू और एच थ्री, इस तरह से। क्लियर है? तो ये तो बात होगी जब आपको नाम दे रखे हैं और आपको स्ट्रक्चर करने हैं। तो यहाँ पर कुछ ये होमवर्क है आपका, आपको कुछ स्ट्रक्चर दे रखे हैं और आपको नाम करने हैं। आराम से देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, भले इसको पॉज कर लो, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप लोगों ने जरूर करना है, बहुत बेसिक से नाम है। चलो आगे मूव करते हैं। Among the isomeric alkanes of molecular formula C five H twelve, Identify, identify the one that on photochemical, photochemical chlorination yield. Photochemical chlorination का मतलब है फ्री रेडिकल हैलोजिनेशन, जो कि अल्केन पे काम करेगी। सिंगल मोनोक्लोराइड बनना चाहिए, थ्री आइसोमेरिक मोनोक्लोराइड बनने चाहिए, फोर आइसोमेरिक मोनोक्लोराइड बनने चाहिए। क्या मतलब है कि जब आप इसकी मोनोक्लोरिनेशन करोगे तो कहाँ पर चार प्रोडक्ट पॉसिबल है, कहाँ पर तीन प्रोडक्ट पॉसिबल है। क्लोरिनेशन आप लोगों को आती होगी, जैसे कि सी एच फोर है, अगर मैं इसकी मोनोक्लोरिनेशन करूंगा, सी एल टू के साथ रिएक्शन करूंगा, समझने की कोशिश करना, तो इधर एक बार सी एल लग जाएगा और ये बन जाएगा C H three C L, methyl chloride या chloromethane. C H three C H three, जब आप लोग इसकी रिएक्शन क्लोरीन के साथ करोगे in the presence of sunlight तो क्लोरीन लगेगा, इधर लगा दो या फिर इधर लगा दो, एक ही बात है, दोनों एक ही जैसे हैं, है ना। जब आप इस पे लगाओगे तो जो कंपाउंड बनेगा उसका नाम होगा क्लोरोइथेन। क्या नाम होने वाला है? क्लोरोइथेन। हर एक कंडीशन में क्लोरोइथेन ही होने वाला है। अब मान के चलो ऐसा हो जाए C H three C H two C H three, इसकी रिएक्शन जब आप सी एल टू के साथ करोगे in the presence of sunlight तो क्या होगा, क्लोरीन अटैक करेगा। क्लोरीन ने जैसे यहाँ पर अटैक कर दिया C H three C H two C H two C L, ये है क्लोरोप्रोपेन। अब सी एल को इधर अटैक करवा दो, ये क्या हो जाएगा C H three C H C L C H three से बोल देंगे टू क्लोरोप्रोपेन। अगर आप इसका इधर अटैक कराओगे ना तो कोई फायदा नहीं है, आपको अगेन वन क्लोरोप्रोपेन मिलेगा। तो मतलब आप इस तरह से कार्बन को देखते हो कि यार यहाँ पर जब मैं लगाऊंगा तो क्या मुझे कुछ अलग प्रोडक्ट मिल रहा है। अब आ जाओ अ सिंगल मोनोक्लोराइड। अब देखो पांच कार्बन से कैसा, कैसे प्रोडक्ट बनाओगे, तो ये कुछ इस तरह का रहेगा, इसे बोलते हैं नियोपेंटेन। अब इसमें आप क्लोरिनेशन कराओगे तो इधर लगा दो, चाहे इधर लगा दो, चाहे इधर लगा दो, चाहे इधर लगा दो, हर बार एक ही जैसा प्रोडक्ट बनेगा। तो यहाँ पर सिंगल मोनोक्लोराइड पॉसिबल है। थ्री बनाने हैं तो ये बना दो आप एन पेंटेन। एन पेंटेन में ये क्लोरीन अलग है, यहाँ पर बनेगा वन क्लोरोपेंटेन, यहाँ पर लगाओगे टू क्लोरोपेंटेन, यहाँ पर लगाओगे थ्री क्लोरोपेंटेन। जब यहाँ पर लगाओगे ना अगेन आपको टू क्लोरोपेंटेन मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर तीन अलग अलग तरह के प्रोडक्ट पॉसिबल है। अब इसमें फोर आइसोमेरिक, इसमें आप ये है आइसोपेंटेन। अच्छा, इस सीधी चेन को एन पेंटेन, नॉर्मल पेंटेन, जब एक फर्स्ट पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप हो तो उसे बोलते हैं, फर्स्ट नहीं सेकंड लास्ट पोजीशन बोला जाता है। सेकंड लास्ट पोजीशन पे अगर मिथाइल ग्रुप है तो उसे क्या बोलते हैं बेटा, उसे हम लोग बोलते हैं आइसो। और अगर सेकंड पोजीशन पे या सेकंड लास्ट पोजीशन पे दो मिथाइल ग्रुप है तो उसे हम लोग बोलते हैं neopentane. Sorry for background music बेटा, पर हमने दरवाजा खोल दिया है और अभी ये पिटेगा मुझसे, पर बेटा भागो यहाँ से, दरवाजा बंद करो, अभी आता हूँ मैं। चलिए अब यहाँ पर आप क्लोरिनेशन कराओगे, ठीक है सर हो जाएगा। यहाँ पर क्लोरिनेशन कराओगे, यहाँ पर करवा के देखिए, यहाँ पर आपको अलग अलग प्रोडक्ट मिलने वाले हैं,
पापा पापा मम्मा ने बोला अंदर आने वो अलग से वीडियो बनाने।
ठीक है। तो यहाँ पर चार अलग अलग जगह क्लोरिनेशन जब कराओगे तो चार अलग अलग प्रोडक्ट मिलेंगे, ये वाली बात है। आगे मूव करते हैं, draw the structure of major monohalo product in each of the following reaction. आपने रिएक्शन कराई S O C L two के साथ, जैसे कि आपके पास आर ओ एच है, इसकी रिएक्शन आप थायोनिल क्लोराइड के साथ करवाते हो, ये तो इवन बेस्ट मेथड कंसीडर किया जाता है। तो यहाँ पर क्या होगा, S O C L C L, ये सी एल जाएगा इस ओ एच की जगह, ये क्या बन जाएगा आर सी एल। तो इधर क्या आएगा, अब इधर आपका सी एल आ गया तो ये ओ एच इधर आएगा, क्या बन जाएगा, एक तो एस सी एल और एक बन जाएगा एस ओ टू। ये दोनों ही क्या है, गैसेस प्रोडक्ट है, तो इजीली इवेपोरेबल है।
आगे आ जाओ, ये है और क्या है ये, one two three four, one ethyl four nitrobenzene है। इसकी ब्रोमिनेशन की in the presence of sunlight, तो सनलाइट अगर है तो फ्री रेडिकल हैलोजनेशन होती है। तो यहाँ पर अगर मोनो प्रोडक्ट बनाना है और वो भी मेजर वाला, तो वो इधर लगेगा, है ना, इधर ब्रोमीन ने अटैक करना है। सर इधर क्यों नहीं अटैक करेगा, यहाँ पर सेकेंडरी कार्बोकैटायन बनेगा, यहाँ सॉरी यहाँ पर प्राइमरी बनेगा और यहाँ पर सेकेंडरी बनेगा। और वैसे भी ये जो कार्बोकैटायन बनेगा, अगर मैं बी आर को अलग कर देता हूँ, ये बेंजाइल कार्बोकैटायन है, और बेंजाइल कार्बोकैटायन जो होते हैं वो रेजोनेंस स्टेबलाइज होते हैं, तो दैट्स वाई इस बी आर ने इधर अटैक करना है। इसके बाद आ जाओ एच सी एल के साथ है, तो क्या हो जाएगा, ये ओ एच हटेगा, एच सी एल में से क्या जाएगा, सी एल चला जाएगा इधर, है ना। जब सी एल उधर गया, उधर से इधर क्या आएगा, ओ एच, ये क्या बन जाएंगे, एच टू। आगे मूव करो, draw the structure of major monohalo product in each of the following reaction. अच्छा ये ना छः रिएक्शन थी तो मैंने इसको अलग अलग पार्ट कर दिया था। तो एच आई के साथ रिएक्शन कराएंगे, डबल बॉन्ड है, तो यहाँ पर कौन सा रूल फॉलो किया जाएगा भाई, यहाँ पर आपको फॉलो किया जाएगा मार्कोनिकोफ रूल। और मार्कोनिकोफ रूल क्या बोलता है, नथु लाल हलवाई। नथु लाल हलवाई मतलब negative will goes to lower. देखो जैसे इस कार्बन को अगर आप देखो तो एक दो तीन चार, इसके तो चार बॉन्ड पूरे हैं, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, तो नेगेटिव कहाँ जाएगा, जहाँ पर लोअर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, तो नेगेटिव चला जाएगा इधर और एच चला जाएगा इधर, कुछ इस तरह से आपका बन जाएगा, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड हो जाता है। इसकी रिएक्शन एन आई आई के साथ, यहाँ पर ड्राई एसीटोन भी ले लेना चाहिए, तो ये एक नेम रिएक्शन बन के निकलती है और इस नेम रिएक्शन का नाम होता है फिंकलस्टेन रिएक्शन। और फिंकलस्टेन रिएक्शन जैसी मिलती जुलती एक और रिएक्शन होती है, उसका नाम क्या होता है बता देना। तो यहाँ पर क्या होगा, इस बी आर की जगह लग जाएगा आई, है ना, C H three C H two I और प्लस में N A B R. Again H new है, बी आर टू है। अब बी आर टू के साथ जब आप लोग रिएक्शन कराओगे तो क्या देखा जाएगा भाई, ऑब्वियसली सिंगल बॉन्ड देखा जाएगा, डबल बॉन्ड तो अटैक नहीं होगा, तो सिंगल बॉन्ड ये सारे हैं, तो डबल बॉन्ड के पास वाला देख लेना, उससे क्या होगा, वो रेजोनेंस स्टेबलाइज हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर बी आर टू इस पोजीशन पे अटैक कर सकता था, इस पे भी अटैक कर सकता था, हम्म, तो हो गया, ठीक है। आगे मूव करते हैं, arrange each set of compound in order of their increasing boiling point, bromomethane, bromoform, chloromethane and dibromomethane. मैं आपको बता देता हूँ, ब्रोमोमीथेन क्या है कि एक कार्बन है और इधर क्या लगा हुआ है, बी आर. ब्रोमोफॉर्म क्या होता है, जब एक कार्बन पे तीन जगह पर बी आर लगा होगा। क्लोरोमीथेन जब एक कार्बन पे लगा है सी एल, और डाइब्रोमोमीथेन जब एक कार्बन पे दो जगह पर लगा हुआ है बी आर. मैंने आपको बताया वो boiling point is directly proportional to molecular mass and inversely proportional to branching होता है। बाकी कई बच्चे बोलते हैं सर ये तो मतलब कंसेप्ट समझने वाली बात होगी, पेपर में लिख के कैसे आएंगे, तो इसीलिए ये थ्योरी बना रखी है। The boiling point of organic compounds depend on the strength of intermolecular forces in them, है ना। जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का बॉइलिंग पॉइंट होता है वो डिपेंड करता है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर इंटरमोलिकुलर फोर्सेज की स्ट्रेंथ कितनी है। और दो तरह की इंटरमोलिकुलर फोर्सेज होती है, वैंडरवॉल, डाइपोल डाइपोल, और इन दोनों का ही जो स्ट्रेंथ होती है वो किस पे डिपेंड करती है भाई, डिपेंड करती है मॉलिक्यूलर मास पे, सरफेस एरिया पे। जितना ज़्यादा मॉलिक्यूलर मास होगा, जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा, उतनी ज़्यादा वैंडरवॉल फोर्स स्ट्रॉन्ग होंगी और उतना ही ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा। As molecular mass of compound increase the boiling point also increase. तो इन सारे केसेस में अगर आप देखते हो तो सबसे कम मास किसका बनेगा, क्लोरोमीथेन का।
उससे ज़्यादा बनेगा ब्रोमो का, उससे उससे ज़्यादा डाई ब्रोमो का, और उससे ज़्यादा बनेगा ब्रोमोफॉर्म यानी कि ट्राई ब्रोमो मीथेन का। अगले क्वेश्चन पे आ, आ जाओ, ये है वन क्लोरोप्रोपेन, प्रोपेन यानी कितने कार्बन, तीन, इधर सी एल लगा दिया, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, इधर लग गया सी एल, उसके बाद है वन क्लोरोब्यूटेन, ठीक है, तो क्या होगा, जिसमें ब्रांचिंग है वो सबसे कम हो जाएगा, और इन दोनों में से किसका ज़्यादा होगा, इन दोनों में से जिसमें ज़्यादा मास है तो ज़्यादा मास इसका, इसका सबसे ज़्यादा होगा, ये बीच में आ जाएगा। Among the molecule of same molecular mass, branch compounds are more compact and therefore have low surface area. जिनमें ज़्यादा ब्रांचिंग होगी उनका कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनता है, और कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर बनने से क्या हो जाएगा, उनका सरफेस एरिया कम हो जाएगा, ठीक है, और इसी वजह से आ, उनकी strength of van der Waals force weak हो जाएगी, बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। तो ये हमारा ऑर्डर रहने वाला है। क्लियर है कि नहीं? आगे मूव करते हैं। Which alkyl halide from the following pairs would you expect to react more rapidly by an S N two mechanism, explain. देखिए दो तरह के मैकेनिज्म होते हैं, एक होता है एस एन वन, एक होता है S N two. S N one में रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या होता है, टर्सरी, सेकेंडरी, प्राइमरी, और इसमें क्या होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, है ना। अब सीन क्या होता है कि इधर स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन मैटर करती है, एस एन वन में क्या मैटर करता है, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, और इसमें क्या मैटर करता है, इसमें लेस स्टेरिक हिंड्रेंस मैटर करती है। लेस स्टेरिक हिंड्रेंस मतलब हंड्रेड परसेंट श्योर है कि इस कंसेप्ट से क्वेश्चन बन ही जाते हैं। अगली बात करते हैं तो एस एन वन में अगर देखा जाए तो रेसमाइजेशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है, फ्रंट साइड से भी अटैक होता है, बैक साइड से भी अटैक होता है, और इसमें क्या होता है, इसमें सिर्फ बैक साइड से अटैक होता है, तो यहाँ पर इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन होता है। चलो कंसेप्ट पे चलते हैं, कंसेप्ट क्या कहना चाह रहा है। S N two mechanism involve a transition state, इसमें एक ट्रांजिशन स्टेट आती है where both the incoming nucleophile as well as leaving group are present around the carbon atom. एक टाइम पर कार्बन के पांच एटम से बॉन्ड बन रहे होते हैं, ठीक है। अब इतने ज्यादा बॉन्ड बनाने के लिए उसकी स्टीरिक हिंड्रेंस कम होनी चाहिए। For such a transition state to be possible there should be a minimum steric hindrance, और स्टीरिक हिंड्रेंस सबसे कम किसमें है, प्राइमरी में, उसके बाद ज़्यादा होती है थोड़ी सेकेंडरी में, और सबसे ज़्यादा स्टीरिक हिंड्रेंस। स्टीरिक हिंड्रेंस का मतलब होता है भीड़ भाड़, भीड़ भाड़ जितनी ज़्यादा होगी प्रॉब्लम उतनी ज़्यादा होने लगेगी, है ना। अब जैसे इनमें आ जाओ, जैसे ये प्राइमरी है और ये सेकेंडरी है, तो किसमें स्टीरिक हिंड्रेंस ज़्यादा, सेकेंडरी में, प्राइमरी में कम है, तो इधर ये फास्टर रिएक्ट करेगा, is more reactive. C H three, C H two, C H, B R, C H three and C H three, C, C H three, C H three, B R, ये हमारे पास सेकेंडरी है, ये टर्सरी है, इसमें से कम भीड़ भाड़ इसमें होगी तो ज़्यादा रिएक्टिव होगा। अब अगर इस पर देखते हो, ये बी आर जिस कार्बन पे लगा हुआ एक ही तरफ से जुड़ा हुआ है, ये बी आर जिस कार्बन पे लगा हुआ है एक ही तरफ कार्बन जुड़ा, ये दोनों ही प्राइमरी हैं, तो इनमें से कौन ज़्यादा रिएक्टिव होगा। देखिए अगर डिग्री सेम होती है तो हम लिविंग ग्रुप देखते हैं, है ना। एफ से अच्छा लिविंग ग्रुप सी एल है तो उसकी रिएक्शन फास्ट होगी, सी एल से अच्छा लिविंग ग्रुप बी आर है, बी आर की रिएक्शन फास्ट होगी, बी आर से अच्छा लिविंग ग्रुप आई है उसकी रिएक्शन फास्ट होगी। बट यहाँ पर डिग्री भी सेम है, दोनों प्राइमरी है, और हैलोजन लिविंग ग्रुप भी सेम है, हैलोजन भी सेम है, बी आर भी सेम है, देन क्या होगा, देन ये मिथाइल ग्रुप है। अब जितना पास रहेगा लिविंग ग्रुप के उतनी भीड़ भाड़ ज्यादा लगेगी, उतने बॉडीगार्ड ज्यादा लगेंगे, तो अटैक मुश्किल हो जाएगा। अब ये जो मिथाइल ग्रुप है थोड़ा पीछे है तो इस पर अटैक ईजी है, तो इसकी रिएक्शन फास्ट होने वाली है, is more reactive because methyl group is away from leaving group. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट है in the following pair of halogen compounds which compound undergo faster S N one reaction. अब एस एन वन का क्या कंसेप्ट है भाई? S N one reaction proceed via the formation of a carbocation. दो स्टेप का मैकेनिज्म होता है और उसमें से एक स्टेप क्या होता है, कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन वाला होता है, पता होगा आपको। This intermediate is formed by the cleavage of carbon halogen bond. More stable is the carbocation, faster is the S N one reaction. जितना स्टेबल कार्बोकैटायन होगा उतनी फास्ट रिएक्शन होगी। और देखा गया है कि टर्सरी कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होता है देन सेकेंडरी देन प्राइमरी। और इसके अलावा benzyl and allyl carbocation are resonance stabilized. वो क्या होते हैं? रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होते हैं। चलो सर बहुत बढ़िया बात बता दी है तो आपने, हाँ बढ़िया बात ही तो बताते हैं। तो जैसे यहाँ पर पूछा गया इन दोनों में से कौन ज़्यादा रिएक्टिव है। अब देखो इस ये कार्बन तीन तरफ कार्बन से घिरा हुआ तो यहाँ पर टर्सरी बनेगा और ये दो तरफ घिरा हुआ तो ये सेकेंडरी बनेगा, तो इसकी रिएक्शन फास्ट होगी। अब इधर आ जाओ, इधर क्या है, ये दो तरफ से घिरा हुआ है और ये सिर्फ एक तरफ से, ये सेकेंडरी है और ये प्राइमरी है, तो इसकी रिएक्शन फास्टर होगी, है ना। और याद रखना क्योंकि, अ, मेन कंसेप्ट समझा देना कि यार इसका कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल है, इसमें इसका कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल है, दैट्स वाई इसमें एस एन वन फास्टर होगी। आगे मूव करते हैं, identify A B C D E R and R dash in the following, NCERT का क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले एम जी के साथ रिएक्शन कराई और ये हैलोअल्केन है एक, तो एम जी बीच में जाएगा, एक ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनेगा, है ना, तो ये बन गया। उसके बाद एच टू के साथ रिएक्शन कराओगे तो एच टू के साथ रिएक्शन कैसे होती है, कुछ ऐसे होती है, एच इधर ओ एच इधर, इस पोर्शन को आप तोड़ दोगे तो ये आपके पास बन जाएगा एक साइक्लोहेक्सिन, और पूछा नहीं गया है तो यहाँ पर बन जाएगा M G B R and O H. तो आपको पता चल गया होगा कि हमारे पास ए क्या बनने वाला है एंड बी क्या बनने वाला है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, R B R M G dry ether give C, फिर उसकी D two O. D two O क्या होता है, जैसे एच टू होता है वैसे डी टू होता है, है ना, प्रोटियम ड्यूटीरियम ट्रीटियम, हाइड्रोजन के कुछ आइसोटोप्स होते हैं ना, उसमें डी टू होता है, इसको हैवी वाटर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जुड़ गया। अब वहीं पर डी जुड़ सकता है, डी मतलब एक तरह से एच की जगह आया है, यहाँ पर एम जी बी आर रहा होगा, है ना, और यहाँ पर एम जी बी आर कब आया होगा, जब यहाँ पर पहले बी आर रहा होगा। तो आपको बताना है सी क्या है और आर क्या है। तो रिएक्शन स्टार्ट यहाँ से हुई होगी, है ना, तो आर क्या है, C H three C H C H three, ये हमारे पास आर है, है ना, और ये आपका बी आर इधर लगा हुआ है। फिर आपका एम जी के साथ जब आप इसकी रिएक्शन कराओगे तो एम जी बीच में घुसेगा, C H three C H C H three M G B R. फिर आप लोग इसकी रिएक्शन डी टू ओ के साथ कराओगे तो डी टू ओ के साथ रिएक्शन किस तरह से होगी, डी इधर जाएगा और ओ डी इसके साथ जाएगा, तो ये बन गया C H three C H C H three, और इधर आपका डी, और यहाँ पर क्या बन गया M G B R O D. अगले पे आ जाओ, ये भी थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, बच्चे हैंग हो सकते हैं। अब देखो ये आपके पास बना हुआ है एन ए इथर है, आपको रिएजेंट से पता होना चाहिए एन ए और इथर है, इट मीन्स यहाँ पर कौन सी रिएक्शन हुई होगी, बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ पर वुड्स रिएक्शन हुई होगी। वुड्स रिएक्शन में डबलिंग होती है, तो आप इसका बीच देखो, यहाँ पर कहीं पर बीच रहा होगा इसका। तो आपसे पूछा गया आर डैश एक्स, तो आपका एक्स तो पता है, आर डैश क्या रहा होगा, C S three ये रहा होगा बेटा सी एच थ्री, इधर C H three, C H three, कुछ इस तरह से रहा होगा, ठीक है। तो बन गया। अब इसकी रिएक्शन जब आप एम जी के साथ कराओगे तो एम जी बीच में घुस जाता है, इसके बीच में घुस गया एम जी। फिर इसकी रिएक्शन वाटर के साथ कराई गई है, तो बताओ वाटर के साथ जब रिएक्शन कराते हैं तो ये बॉन्ड टूटता है, इधर आता है एच, इधर आता है ओ एच, तो बस ये बन गया। ऐसे ही टेंशन लेते रहते हो। अगला क्वेश्चन है, अच्छा ये होमवर्क है, which would undergo S N one reaction faster and S N two reaction faster, comment section में आंसर बताना। अब आप बोलोगे कितने क्वेश्चन मैं आपसे क्यों पूछता हूँ, पहले कंसेप्ट पढ़ा दिया और जब आंसर कर पाओ तो समझ लेना यू आर एग्जाम रेडी, ठीक है, देख लेना। आगे मूव करते हैं, give reason for the following, alkyl halide though polar are immiscible with water. Alkyl halide पानी में क्यों नहीं घुलते? देखिए अगर किसी भी ऑर्गेनिक सब्सटेंस को पानी में घुलना है तो बहुत ज़्यादा जरूरी है कि वो पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना सके। अल्काइल हैलाइड जब पानी के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो कुछ एनर्जी रिलीज होती है, बट वो एनर्जी इतनी नहीं होती कि पानी का हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ सके। या फिर सिंपल वर्ड्स में आप लोग क्या बोल सकते हो कि alkyl halides hydrogen bond form नहीं करते हैं विद वाटर, ये एक रीजन है। Alkyl halides are polar but are insoluble in water because energy required to break the hydrogen bond among water molecule is much higher than energy required by water halide interaction. कि वाटर मॉलिक्यूल के अंदर जो ऑलरेडी प्रेजेंट हाइड्रोजन बॉन्ड है वो नहीं तोड़ पाते हैं ये। बाकी दूसरा वाला भी बढ़िया है कि alkyl halides are unable to form hydrogen bond with water, that's why they are insoluble in water. ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा गया, dipole moment of chlorobenzene is lower than that of cyclohexyl chloride या haloarenes are lower than cyclohexane या हैलोअल्केन, कुछ ऐसा है। जैसे कि हमारे पास हैलोरिन है, ठीक है, और ये साइक्लोहेक्सेन है, ठीक है, या फिर हैलोअल्केन भी लगा दो। तो अगर डायपोल मोमेंट देखा जाएगा तो इनकी जो डायपोल मोमेंट है वो ज़्यादा है इसकी डायपोल मोमेंट से। अब रीज़न क्या है, डायपोल मोमेंट जो होता है म्यू is equal to होता है क्यू इंटू डी, तो जो इनका डिस्टेंस बनता है इस केस में वो कम बन जाता है। लिखा गया है in chlorobenzene carbon chlorine bond has some partial double bond character. यहाँ पर क्या डबल बॉन्ड लोन पेयर है, क्लोरोबेंजीन में रेजोनेंस आएगी, हैलोरिन में रेजोनेंस आएगी और रेजोनेंस की वजह से डबल बॉन्ड आ जाएगा, और डबल बॉन्ड जो होता है इस वजह से ही क्या हो जाएगा भाई, so its bond length is smaller, hence dipole moment of chlorobenzene is smaller than cyclohexyl chloride which has a longer carbon chlorine, इसका बॉन्ड बड़ा होता है। इसके अलावा हाइब्रिडाइजेशन वाला भी कंसेप्ट होता है, इसके पास sp2 हाइब्रिडाइजेशन होती है, इसके पास sp3 हाइब्रिडाइजेशन होती है। क्लियर है? तो जितनी ज़्यादा मतलब sp2 हाइब्रिडाइजेशन है तो एस कैरेक्टर ज़्यादा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, बॉन्ड को ज़्यादा जोड़ के रखेगा, ज़्यादा खींच के रखेगा तो बॉन्ड छोटा हो जाएगा, ये भी बन जाता है। Grignard reagent should be prepared under anhydrous condition. जैसे कि ये हमारे पास अल्काइल हैलाइड है, आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करा दी Mg के साथ, तो ये क्या बन गया आर एम जी एक्स, और अगर इसको कहीं से पानी मिल गया तो पानी के साथ ये इस तरह से रिएक्ट करेगा और ये क्या बन जाएगा R H, that is hydrocarbon. तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बहुत रिएक्टिव होता है और इसको ताज़ा ही बनाया जाता है और इस तरह से बनाते हैं कि इसको कहीं से भी पानी ना मिले। तो आप यही लिखोगे Grignard reagent react with water to give alkanes, जैसे R M G X water के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोकार्बन बना गया, so they must prepared under एनहाइड्रस कंडीशन। अगला क्वेश्चन है, which compound in each of the following pair will react faster in S N two reaction with O H negative and Y. C H three B R है, सी एच थ्री आई है, ये दोनों ही मिथाइल बनेगा इसमें तो, तो लिविंग ग्रुप वाला कंसेप्ट लगेगा और लिविंग ग्रुप में C H three I. C H three B R and C H three I both are primary halogen compound. The reactivity will depend upon the size of halogen atom. Iodine is a better leaving group because of larger size, therefore C H three I will react faster. अगले पे आ जाओ, C H three thrice C C L, C H three C L है, तो आपसे एस एन टू पूछा गया है, तो एस एन टू में स्टेरिक हिंड्रेंस कम होनी चाहिए जो किसमें है, in S N two reaction primary halide react faster than tertiary halide, hence C H three C L will react faster with O H negative. अगला क्वेश्चन है, out of ortho and para dibromobenzene which one has higher melting point and why. देखिए जो आइसोमेरिक Haloarenes होते हैं उसमें पैरा फॉर्म का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, ठीक है, चाहे पैरा डाइक्लोरोबेंजीन हो चाहे पैरा डाइब्रोमो बेंजीन हो। अब क्वेश्चन आता है कि सर ऐसा क्यों होता है, क्योंकि इनके पास सिमेट्री होती है, तो क्रिस्टल लैटिस में अच्छे से पैकिंग हो जाती है क्रिस्टल स्ट्रक्चर, सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर की वजह से, और इसी वजह से इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। Para dibromobenzene has higher melting point than its ortho या फिर मेटाफॉर्म भी due to its symmetry that fits into the crystal lattice better than the ortho isomers. इसकी पैकिंग ज़्यादा अच्छे से होगी, बिल्कुल पास पास रहेंगे तो बहुत सॉलिड स्ट्रक्चर बन के निकलेगा, दैट्स वाई इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा। अगला है write the mechanism of following reaction. N butyl bromide है, ब्यूटाइल ब्रोमाइड से मतलब एक कार्बन की सीधी चेन है, ठीक है, उसकी रिएक्शन के सी एन के साथ कराई गई है। देखिए के सी एन जो है आप समझिए कि एस एन टू मैकेनिज्म को फेवर करता है, हम्म, और ये वैसे ही प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है तो ये भी एस एन टू के मैकेनिज्म को फेवर करने वाला है। तो के सी एन को अगर आप तोड़ोगे तो यहाँ पर इस तरह से होगा, है ना, कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आ गया। अब क्या होगा, यहाँ पर, अ, बैक साइड से अटैक होगा, इस पर बी आर बाहर निकल जाएगा और इधर सी एन लग जाएगा, इस तरह से ही होने वाला था। अगला क्वेश्चन है, give the uses of freons. Freon one two, D D T, carbon tetrachloride and iodoform, ये जो सारे लिखे हुए हैं ये सब पॉलीहैलोजन कंपाउंड्स हैं। पॉलीहैलोजन जिनमें एक से ज़्यादा हैलोजन होते हैं, और ठीक है इंडस्ट्रियल यूजेज बहुत हैं इनके, बट एज वेल एज ये हमारे लिए थोड़े हार्मफुल भी रहते हैं। बाकी देखते हैं कहाँ कहाँ पर यूज होता है। फ्रियन वन टू का दूसरा नाम होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। वन का मतलब होता है कि इसमें एक कार्बन होगा और टू का मतलब है दो क्लोरीन होंगे और दो फ्लोरीन होंगे। ये एक सी एफ सी है, इसका यूज किया जाता है एरोसोल प्रोपेलेंट्स के, मतलब जो ब्रोकेट जाता है वो पुश मार, जो धुआं से निकलता है वो प्रोपेलेंट्स वाला सीन होता है। रेफ्रिजरेशन में, कूलिंग के लिए, है ना, एयर कंडीशनिंग के अंदर। इसके अलावा डी डी टी, डी डी टी की फुल फॉर्म क्या होती है, डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन। इसका यूज़ किया गया था, इवन जो इसका प्रोडक्शन हुआ था एज फेमस इंसेक्टिसाइड के रूप में हुआ था। उसके बाद इसका यूज़ किया गया मॉस्किटोज की किलिंग के लिए, बट बाद में इसके हार्मफुल इफेक्ट मिलने लगे कि ये जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं लाइक फिश या फिर जो गाय भी होती हैं, है ना, जो मतलब पशु होते हैं, उनके लिए भी बहुत हार्मफुल होने लग गया ये, है ना। उसके बाद है कार्बन टेट्राक्लोराइड सी सी एल फोर, इसका यूज़ किया जाता है रेफ्रिजरेंट्स बनाने में, सिंथेसिस ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन बनाने में, क्लींजिंग एजेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है आइडोफॉर्म। आइडोफॉर्म क्या होता है, C H I three, yellow colour का सॉलिड होता है ये, और इसका यूज़ किया जाता है एज एन एंटीसेप्टिक। क्लियर होता है भाई।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है why haloarenes are not reactive towards nucleophilic substitution reaction, give reason. मतलब देखिए जैसे एक हेलोअल्केन है, आर एक्स है, है ना, और अगर मैं इसकी रिएक्शन एन ओ एच के साथ करवाऊंगा तो क्या होगा कि ये एक्स हट जाएगा और इधर ओ एच बड़ी ईजिली चला जाएगा, ओ एच नेगेटिव जो है ये हमारे पास बन जाएगा आर ओ एच। बट अगर इसी तरह मैं हेलोरीन लूँ, ये हमारे पास हेलोरीन है, और इसकी रिएक्शन मैं एन ओ एच के साथ कराऊँ और ये होप करूँ कि यार इस एक्स को हटा के इधर ओ एच चला जाएगा, तो ये इतना ईजिली नहीं होगा, नो रिएक्शन, है ना। ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो पा रही है, इधर नहीं हो पाएगी। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि सर इधर क्यों नहीं हो पाती, इसका सबसे बड़ा रीजन है रेजोनेंस इफेक्ट, है ना। जैसे क्लोरोबेंजीन है, रेजोनेंस आता होगा, है ना, ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं डीलोकलाइज होते रहते हैं, अपनी जगह चेंज करते हैं, इलेक्ट्रॉन आगे जाके बॉन्ड बना रहा है, उससे अगला बॉन्ड देखो इलेक्ट्रॉन बनाएगा, फिर इलेक्ट्रॉन आगे चलेगा बॉन्ड बनाएगा, और उससे अगला बॉन्ड क्या बनाएगा, इलेक्ट्रॉन बनाएगा, फिर इलेक्ट्रॉन आगे जाएगा बॉन्ड बनाएगा, और उससे अगला बॉन्ड इलेक्ट्रॉन बनाएगा, फिर इलेक्ट्रॉन आगे जाके बॉन्ड बनाएगा, और उससे अगले वाले बॉन्ड ने क्या बनाए हैं, इलेक्ट्रॉन। रेजोनेंस में ऐसे ही है, delocalisation of pi electron, electron जो है डीलोकलाइज होते रहते हैं, अपनी जगह चेंज करते रहते हैं। याद रखिए इलेक्ट्रॉन से क्या बनता है, बॉन्ड, और बॉन्ड से क्या बनता है भाई, इलेक्ट्रॉन बनता है। तो क्या लिखा गया है, in haloarenes the electron pair on halogen atoms are in conjugation with pi electrons of the ring. ठीक है, जो हैलोजन एटम के इलेक्ट्रॉन है वो कंजुगेशन में होते हैं। Carbon chlorine bond acquires a partial double bond character, आप सिंपल लिख सकते हो, in haloarenes carbon chlorine bond acquires some partial double bond character due to resonance, है ना। इस वजह से अब डबल बॉन्ड अगर हो गया तो डबल बॉन्ड इतना इजीली नहीं टूटता है जितना इजीली सिंगल बॉन्ड टूट जाएगा, है ना। सिंगल बॉन्ड वो एकता में शक्ति वाली बात याद है ना, एकता में बल है, यूनिटी स्ट्रेंथ, तो वो डबल बॉन्ड इतनी इजीली टूटेगा नहीं तो नया बॉन्ड आसानी से बनेगा नहीं। रिएक्शन का मतलब ये होता है पुराने बॉन्ड तोड़ना और नए बॉन्ड बनना। अब हैलोरिन का पुराना बॉन्ड नहीं टूटेगा तो नए बॉन्ड बनेंगे कैसे, ये वाला मेन कंसेप्ट यही है। Therefore haloarenes are less reactive towards nucleophilic substitution reaction. अब आपके पास क्वेश्चन आएगा कि सर क्या कभी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन शो नहीं करेंगे? ऐसा नहीं है। अगर कुछ ड्रास्टिक कंडीशन हो जाए, टेम्परेचर बहुत बढ़ा दें, प्रेशर बहुत बढ़ा दें, एसिड ले लें, बेस बेस तो ना लो, एसिड ले लो, इस तरह से हो सकता है। या फिर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हो जाए, N O two, C N, ortho and para position पे, तब भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल है ऑफ हैलोअरीन्स। क्लियर है। आगे मूव करते हैं, इनएंशियोमर्स किसे कहते हैं? In stereo isomer related to each other as non superimposable mirror images are called enantiomers. देखिए enantiomers optically active organic compounds के द्वारा दिए जाते हैं। ऑप्टिकली एक्टिव ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं? जो प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट करते हैं। यहाँ पर आपको कायरल वाला कंसेप्ट पता होना चाहिए। कायरल किसे कहते हैं? कायरल किसे कहते हैं? हम्म, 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 हम्म। जैसे कार्बन है, उस कार्बन ने चार बॉन्ड बनाए, वो चारों बॉन्ड अलग अलग ग्रुप के साथ बने, तो इसे बोलेंगे कायरल कार्बन, है ना। जैसे ये, ये सी एल, ये एफ, ये आई, ये बी आर। मैं इसकी मिरर इमेज बनाऊंगा तो ये क्या हो जाएगा, सी, इधर आ जाएगा सी एल, इधर आ जाएगा आई, ये हो जाएगा एफ, ये बी आर। आप इसको उठा के इसके ऊपर एकदम से फिट नहीं कर सकते, ये non super imposable mirror images हैं। इन दोनों को ही हम लोग क्या बोलेंगे, इनएंशियोमर्स या फिर optical isomers. The stereo isomers relate to each other as non superimposable mirror images. ये जो दोनों non superimposable mirror images हैं इन्हीं को हम लोग इनएंशियोमर्स बोलेंगे। अब अगला है रेसमिक मिक्सचर क्या होता है। जैसे हमारे पास एक ऑप्टिक, ये हमारे पास एक प्लेन पोलराइज लाइट है, प्लेन पोलराइज लाइट जो एक प्लेन में ट्रैवल कर रही है। मैंने इसको एक सब्सटेंस में से पास कराया, इसने इसको रोटेट कर दिया राइट साइड में, तो इसको बोलेंगे ये जो सब्सटेंस कहलाएगा ये कहलाएगा डेक्स्ट्रो। फिर प्लेन पोलराइज लाइट है, एक दूसरे सब्सटेंस में से पास कराया और इसने इसको रोटेट कर दिया लेफ्ट में, तो इस ऑर्गेनिक सब्सटेंस को हम लोग बोल देंगे लेवो, है ना। एक इसको राइट में रोटेट कर रहा है, एक इसको लेफ्ट में रोटेट कर रहा है, डेक्स्ट्रो लेवो। और फिर जितना ये लिया है उतना ही ये ले लो, एक राइट साइड को रोटेट करने वाला ले लिया सब्सटेंस, एक लेफ्ट साइड को रोटेट करने वाला ले लिया। अब नेट रोटेशन क्या हो जाएगी समझो ना, एक यहाँ से चला राइट साइड में पंद्रह किलोमीटर, ठीक है, और फिर वो लेफ्ट में चल गया पंद्रह किलोमीटर, तो कहाँ गया इन द एंड वो कहीं नहीं गया। मतलब एक सब, एक ऑर्गेनिक सब्सटेंस ने पीपीएल को राइट में रोटेट कर दिया, फिर एक ने लेफ्ट में रोटेट कर दिया, तो नेट रोटेशन जीरो हो गई। अब ये जो मिक्सचर है डेक्स्ट्रो का और लेवो का, इस मिक्सचर को हम लोग रेसमिक मिक्सचर बोलते हैं। A mixture containing two enantiomers in equal proportion will have zero optical rotation. Hmm? As the rotation due to one isomer will be cancelled by the rotation due to other isomer. मतलब एक आइसोमर दूसरे की रोटेशन को कैंसिल कर देगा, नेट रोटेशन जीरो हो जाएगी। Simple word, equimolar mixture of dextro and levorotatory substance so that net rotation will be zero, उसको बोल देंगे। इसके बाद होता है ambidentate nucleophile. A nucleophile which can attack from more than one centre is known as ambidentate nucleophile. जैसे सी एन है, ये सी की तरफ से भी अटैक कर सकता है और नाइट्रोजन के लोन पेयर की तरफ से भी अटैक कर सकता है, तो ये एम्बिडेंटेड न्यूक्लियोफाइल है। अगर ये एजी के साथ जुड़ जाए तो ये अटैक करेगा नाइट्रोजन की तरफ से, अगर ये के की तरफ से के के साथ जुड़ा हो तो ये अटैक करेगा कार्बन की तरफ से। मैंने इसको याद करा हुआ है अजी नहीं, अजी नहीं, अजी मतलब सिल्वर जो होता है वो नाइट्रोजन की तरफ से करेगा। हम्म, देखो जैसे आर एक्स की रिएक्शन आपने ए जी सी एन के साथ कराई है तो एन की तरफ से अटैक हुआ है, आइसोसाइनेट बना है। आर एक्स की रिएक्शन जब के सी एन के साथ हुई तो आर सी एन बना है। Clear. Write the structure of major product in each of the following. C H three, C H two, C H two, C L है, उसकी रिएक्शन आपने एन ए के साथ कराई तो इस सी एल की जगह पर कौन चला जाएगा मेरे भाई, आई, है ना। और ये रिएक्शन क्या कहलाएगी, इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं फिंकलस्टीन रिएक्शन। फिर के ओ एच है, इथेनॉल है, ये अल्कोहलिक के ओ एच है। अल्कोहलिक के ओ एच में बीटा एलिमिनेशन होती है। जिस कार्बन पे लगा हुआ है हमारा हैलोजन वो है अल्फा, उससे नेक्स्ट होगा बीटा, तो ये कुछ इस तरह से एलिमिनेशन हो जाएगी। तो ये क्या बन जाएगा, C H three C C H three double bond C H two. इसके बाद C H three C H B R C H three और एन ओ एच है, वाटर है, तो ये एक्वस एन ओ एच है, तो यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी, ये ओ एच हटाएगा इस बी आर को।
क्लियर है। यहाँ पर के ओ एच अल्कोहलिक है तो बीटा एलिमिनेशन होगी, है ना, अल्कीन बनेगा। और अगर अल्कोहलिक नहीं होके एक्वस हो जाए एन ओ एच या फिर के ओ एच, तो आपके पास न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, ये ओ एच चला जाएगा इस बी आर की जगह। इसके बाद है के सी एन के साथ रिएक्शन कराओगे तो यहाँ पर भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है, के पॉजिटिव है, सी एन नेगेटिव है, और पोटेशियम में सी की तरफ से अटैक होगा, ये नाइट्राइल बनेगा। अगर यहीं पर ऐसा हो जाता C H three C H two B R और के सी एन की जगह ए जी सी एन हो जाता मेरे भाई, तो क्या हो जाता, इस बी आर की जगह पर सी एन चला जाता, ये क्या बन जाता C H three C H two N C, इसे हम लोग आइसोसाइनाइड बोलते हैं। आगे है बेंजीन ओ एन है, इसे सोडियम फिनोक्साइड बोलते हैं। इसकी reaction C two H five C L के साथ कराएंगे तो this process will be known as Williamson synthesis, है ना, विलियमसन सिंथेसिस। और क्या होगा, ये एन ए और ये सी एल बाहर निकल जाएंगे, क्या निकल जाएगा, एन ए सी एल बाहर। अच्छा, ये जो विलियमसन सिंथेसिस होती है, याद रखना काम आएगी बात, Williamson synthesis S N two के मैकेनिज्म को फॉलो करती है, तो alkyl halide should be primary होना चाहिए। मान के चलो टर्सरी होगा तो वहाँ पर एलिमिनेशन हो जाएगी। विलियमसन सिंथेसिस में एल्काइल हैलाइड प्राइमरी होना चाहिए, अगर टर्सरी हो गया या सेकेंडरी हो गया तो वहाँ पर एलिमिनेशन होगी। तो ये प्राइमरी था, ठीक है, तो ईथर बन गया। उसके बाद पेरोक्साइड है, एच बी आर है, तो ये दोनों रिएक्शन फेवर करेंगे एंटी मार्कोनिकोफ रूल को। और एंटी मार्कोनिकोफ रूल क्या होता है, नत्थू हरा हलवाई, ये एच पॉजिटिव है, ये बी आर नेगेटिव है, नत्थू हरा हलवाई मतलब negative will goes to higher, ठीक है, तो हायर यानी कि इधर चला जाएगा, डबल बॉन्ड में देखना है, डबल बॉन्ड में जिसके पास हायर नंबर ऑफ हाइड्रोजन उधर जाएगा, ठीक है, तो बस, है ना। और ये बन गया वन ब्रोमो ब्यूटेन। और अगला देखो, जैसे ये है एच बी आर बट इसमें पेरोक्साइड नहीं है, तो यहाँ पर मार्कोनिकोफ रूल फॉलो किया जाएगा, और मार्कोनिकोफ रूल फॉलो किया जाएगा तो क्या होगा, नत्थू लाल हलवाई, H positive B R negative, negative will goes to lower, तो ये बी आर इधर चला जाएगा और एच इधर चला जाएगा। S O C L two वाला अभी हमने किया था, क्या हो जाएगा, S O C L C L, ये सी एल चला जाएगा इस ओ एच की जगह, और ये ओ एच आएगा इधर, ये क्या बन जाएगा, एक तो एस ओ टू और एक एच सी एल। और ये बेस्ट मेथड कंसीडर किया जाता है क्योंकि जो साइड प्रोडक्ट होते हैं वो ईजिली इवेपोरेबल होते हैं, ईजिली एस्केपेबल होते हैं। क्लियर है। तो ये थे हमारे Haloalkanes and Haloarenes के 15 Diamond Questions। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। स्टिल आपको कुछ भी डाउट्स हैं बेटा आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और अगर आपको आपके सर के एफर्ट्स अच्छे लगते हैं देन आप इसे अपने स्टेटस पर लगा सकते हो, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर सकते हो। बहुत ख्याल रखिए, बहुत जल्द मिलते हैं। God bless you all, please take care. जय हिंद।